है एवरिवे वेल्कम टू अवर नीव वीडियो इस वीडिवम देखने वाले हैं कि जब भी कोई भी वेबसाइट होती है ठीके आब वर्ट्रैस में कोई भी वेबसाइट जांबनाने वाले हो तो उस वेबसाइट में सेक्यूर्टी कंशर सकते हैं security purpose में ठीक है so let's see कि हम कैसे कर सकते हैं so आपकी website कोई भी हो सकती है तो let's see मैंने जो अभी website में यूज़ कर रहा हूं वो एक portfolio website है ठीक है तो आइए दिखते हैं कि सबसे पहले कौन-कौन सी ऐसे security चीज़े हैं जो हमें करनी चाहिए हमारे टीक है तो जो सबसे पहला security features है और concern है वह एक strong password ठीक है तो अपने website को कभी भी strong password रखना तो वह कैसे रखते हैं आपको जाना है setting में setting के अंदर आपको option मिल जाएगा जर्नल जर्नल में चले जाए आप जर्नल में जाने के बाद आपको इद्दम नीचे जाना है यहां पर आपको बहुत से चीसे मिलेंगी जैसे की administrative email address तो आप याद रखिए कि आपने जो email address रखा है वो आपका ही हो properly ठीक है next इसके बाद यहां पर बहुत सा रोल्स होते हैं जो क्योंका new user default तो यह subscriber ही हो ठीक है इसके बाद next आपको दूसरा काम जो करना है वो करना है टूल्स में ठीक है आपके वेबसाइट में कितने भी यूजर हो सकते हैं यहां पर फिला तो मैं एक ही यूजर हूँ हो सकता है आपके वेबसाइट में दो या फी दो से जादा यूजर हो जो यहां दकीका कि उनका जो पासवर्ड हो वह हमेशा बहुंच आजा स्ट्रॉंग हो ठीक है तो आपका जो भी यूजर है उसमें एडिट कर लीजे एडिट में जाए एडिट में जाने के बाद आपकी वेबसाइट में रिचे जाएंगे आप यहां पर आपको ऑप्शन आए एक इन्पूट आगया अब यहां पर जो भी आपका पासवर्ड है यहां पर पासवर्ड देर दीजिए यहां दखना कि आपको जो पासवर्ड हो बहुत ही ज्यादा अच्छा और बहुत ही स्ट्रॉंग होना चीए तो for example अगर मेरा जैसे portfolio ठीक है तो मैं लिखे रहा हूँ इसके बाद यहां पर कुछ भी लिख सकते हैं तो पहला चीज आप अपने साब से कोई भी पासवर्ड रख सकते हैं अपने साब से बना कर रखें यहां दखना कि आपका जो पासवर्ड हो बेसिकली स्ट्रॉंग ठीक है अब इसके बाद यहां पे एक प्लगिन हम लोग लेने वाले है इस प्लगिन का नाम है बेसिकली जस्ट अबिने ठीक है उसका नाम है बवेट्प्रेस हार्ड नियकेट ए यह देखिए ओं आर्टप्रेस हार्ड नियुक्हार्ट को अब बहुत सारे तरह देखने मिल जाएगी हमट वीदीन च्थ वह प्लगिन है यह वाला है एक अंफ्ट्रा का वर्ट्रैस हार्ड ठीक है द्यान से Antwort adhering क्या करता हैए एक प्रिस्टार हो गया फट्टा फट्ट के लिए ऐसे एक्टिवेट करने के बार आपके डैश्बूट में ही आपको यहां पर देखने मिल जाएगा सिक्यूरिटी हाड़निंग ठीक है तो यहां पर आपको डिफ्रेंश कर रहा है यहां पर आपको अप्शन आगा है डबलूप कांसे चीजें करने चीजें यहां पर आपको यह आलिन बन जितने भी चीजें होती है आपको करने दे रहता है तुए अगर मेरा देखें तो मेरा 50% साइट है जो की बहुत ही खराब है अब यहां पर देखो मुझका कहा रहा है कि वर्ट्रेस प्लग इन वर्जन चेक अब यह क्या होता है बाता हूँ fireworks status और file permission चेक लाइक जो checker है उसमें कुछ कर सकते नहीं है next firewall status यह है यह हम लोग बात में देख लेंगे और wordpress plugin version check किया है यह बाताते हैं 19 तरह तरह के security concerns आजाएंगे basically features आजाएंगे इसको आपको click on या off करने अब इसमें आपको सब on रहने देना है कुछ भी off नहीं करना है जब तक आपको किसी एक चीज की ज़रुत नहीं पड़ रही off करने को जैसे मैं दिखा देता हूं तो यह दिखिए रहा डिसेबल WordPress application password ठीके तो यह से बन कर दीजे application password जो होता है वो basically होता है कि जब भी एक आपका database बनता है राइट तो आपका एक application password होता है आपके WordPress के लिए तो कोई भी उससे भी आपको WordPress पर लोगिंग कर सकता है तो उसे डिसेबल कर देगा फिर यूजर इनुमेरेशन बन कर देगा यहां पर लिखा है चेंज लॉगिन यूर यह भी हमें करना है जो कि फिलाल बंद है वो कैसे करना देखते हैं डिसेबल लाइक एक्जमल रपीएस डावलूपी एपई जैसन अभी बन करना है डिसेबल फाल इडिटर अब फाल रिटर क्या होता है अपीरेंस पे अप्शन होता था फाई एडिटिंग अडिट फाई वो अभी नहीं मिल रहा क्यों कि हमने बन करते हैं अगर मैं इसे ऐसे करदूंगा और रिफ्र्छ कर लूँ ठीक है और अब मैं अपीरेंस पे जाओ गोरुं ओकी हो गया थीक है अब यह आप्ड अगरुंद लाकी इस पर और करना इस ने जाओंगा तो मुझे आपका कस्टमाइजिशन की ओप्ष्शन हाजेंगे थीम्स को लें ठीक है तो जिस तो इससे भी ऑन कर लेते हैं इसे के साथ साथ यहां पर और भी बहुत सारी चीज़े हैं यहां दखना कि सब चीजे आपके कर रहे हैं जिसे कि यहां पर मैं कहा रहा हूं कि रिमूव वड्प्रस में जने टाइक हमारे सोशल शेयर में काम आते हैं यहां पर देखो स्टाइल शीट में बन कर दे रहा हूं फिर रिमूव वर्जन फॉर्म स्क्रीप तो यह सब चीजे ओफ होनी चाहिए पर अगर आपकी यहां पर देखने मिल जा रहा है सिक्यरोटी हार्ट अपको मिल जा रहा है यह देखें यहां पर ठीक है तो यहां पर आप सब आउन रख लिए रहे इसके बाद यहां पर एक एक फीचर है चेंज लॉगिन यूर्ल यह क्या होता हम देख रहे ठीक है अब जैसे समलीची आपकी यह पोर्टफुलिय वेबसाइट है ठीक है यहां पर आओ और यहां पर स्लाश लॉगिन लि और यहां पर यहां पर लूगिन कर सकता हूं अगर आप यहां पर मैं अभी नों लिखू ठीक है तो अब देखिए अब मैं आप लॉगिंग कर सकता हूँ तो यहां पर जो मेरा like login slug है ending का यह change कर दे रहे तो एक तरह से यह अच्छा security features राइट तो ऐसे आप यहां पर change कर सकते तो second जो हमारे पोटफोलियो में एक security feature हमने आड़ी क्या वह है WP hardening ठीक है अब इसके बाद हम लोग जो अगली चीज़ करने वाले हैं वह है जो बहुत सदा important होता है वह हता है हमारे website को up to date रखना ठीक है इसे यहां यहां पर elementary के लिए अपडेट आया तो इसे अपडेट कर लिए सेम स्मार्स आडर के अपडेट आया तो इसे अपडेट कर लिए ठीक है तो अपने website को हमेशा up to date रखना है जाकि कभी भी कोई भी वर्जन डिफैक होने के वज़े से आपकी website में कभी crash या फिर security concerns हो जाओ अब इसके बाद सबसे लास्ट चीज जो हम करने वाले हैं वो यह है कि हम अपने website में login limit रखेंगे ठीक है अच्छा एक और चीज हमने एक साथ दो चीज़े यूज कर ली डबलूपी हाडणिंग में अपने website को बहुत सारे चीजों से हाड लाइक हाड डिंग डे दी हमने बहुत सारे एडिटिंग एक्सेस बन कर दिये उसे के साथ साथ हमने हाइड login पेज भी कर दिया अब अब स्लाइश लागिंग डिरने पे हमारा login पेज नहीं दीखता हो तो इसी के साथ हमने एक login पेज राइक login पेज कर दिया तो ये भी आप एक तरह से अलग सा फीचर देख सकते हो बड़ हमने आपको एकी जो इक प्लगीन हैं हम और लग इन करने वाले राती हम फ्लगीन पर ठीके प्लगों पर जाने के बाद हम जाने के बाद यहां पर आपको बहुत सारे अलग तरके प्लगिन देखने मिल जाएंगे हमको जो प्लगिन यूज करना है वो प्लगिन कुछ ऐसा दिखता है लेविट लॉगिन अटेंप रिलोड ठीक है इसे लिजी इंस्टॉल इसे इस्टॉल करने के बाद के लिए अब इस प्लगिन का यूज हमें क्यों कर रहा है कभी भी देखा होगा कि बहुत सारे जो यूजर्स होते हैं आपने ओनलैन वीडियो देखे होगी आफिर ऑफ्लाइन कभी भी सामने से देखा होगा कि वेब साइट में अनलिमिटेट पा करी सकता नहीं झाहिए दीखे अब सब्सक्राइब यह लगी लिखा यहां पे डिखा है यहां पर लिख लिख लाइए लिमिट इसपे चले जाए इस पे क्लिक करने के बाद आपको यह जो प्लगिन है वो प्लक ऐसा डाश्बूट यहां पर आपको डाश्बूट दिख रहे हैं यहां पर सेटिंग में जाना है आपको ठीक है ठीक है अब अगर यह दिखाना नहीं है तो इससे बन कर सकते हैं अधर बास को रिख करते हैं फिर नोटिफाइव लॉकाउट अब हमेशा जब भी तीन से ज्यादा लाइक तीन से ज्यादा बार जब भी कोई रॉंग पासवर्ट डालेगा तो मुझको एक इमेल आएगा कि य यहाँ पर देखिए फ्रकाम का है लॉकाउट चार करने के बाद 20 मट का लॉकाउट होना चीए फिर जब भी चार के बाद जब भी कोई एक वापस रॉंग करेगा तो सिधर 24 आसकरे हमारा वेबसाइट उस आई-पी एड्रेस और उस सर्वर के लिए लिए लॉक हो जाएग तो है ना बहुत यह अच्छा फीचर इसे को लेता हम सेव सेक्टिंग अब चली इसे टेस्ट कर लिए ठीक है अब यहाँ पर सम्मलीजे यह वापसाइट है स्ट रिफ्रेश जिए अब यहाँ पर रिफ्रेश कर लिया अब यहाँ पर समलीजे नो कुछ भी लिखता हूँ इसे जाल दिया और देखिए अभी हाँ यह हो गया क्या पर दिखेंग इसाने पास्वड अब यहाँ पर बार बागव लिख लींख लीटें हम लोग सब्सक्राइब अब दो बार डाल दिए पासवर्ट ऑ रात्र ताइम ठीक है अभी यह लास्वां ट्राइ करते हैं तो अब देखे अभी आपने क्या लिख रहा है टू मैंनी फेल लॉग इन अटेंट प्लीस ट्राइग इन 20 मिनिट अप यहां पर यह चीज दिख रही है अगर मैं राइट पासवर्ड डाले तो क्या होगा देख टिक है राइट पासवर्ड डाला यहां पर तो मुझको यहां यहां पर लॉगिंग करने मिल गया देखे अभी क्या कर रहा है एरर इनकरेट यूजर ने वह पासवर्ड ट्राइग इन 20 मिनिट्स अब यहां पर मैंने पासवर्ड डाला था पर अफॉस मैंने यहां पर लॉगिन अटेंब रख था है तो मैं अब 20 मिट के बाद ही लॉग ने कर पाएंगे यह आपकी IP अड्रेस पर ठीक है या फिर आपके सर्वर पर बॉक करते हैं तो अगर आपके सर्वर या दूसरे आईडी से वाग कर रहे है तो आप इसमें लॉगिं कर से ठीक है तो इसी के साथ यह जो सिकर्टी कंसर्ट और सिकर्टी फीचर्स है आप अप अपना स्ट्रॉंग पासवर्ड रखा सबसे बड़ी चीज नेक्स्ट हमने डावलूपी हाटनिंग कर ली थर्ड हमने अपना लॉगिं पेज हाइड कर लिया और एक अलग साही लॉगिं पेज क्रियेट कर दिया फॉर्थ हमने सिखा की वेबसाइट को हमेशा अप्डूड आमोटन। तो अच्छित इस रुमित नाइट था क्यू